मैं अस्टील के इवेंट्स के दरण फ्लैश कहां था? क्या फ्लैश और उसकी टीम मूवी के एंड में हार जाएंगे? क्या दूसरे फ्लैश ने बैक्मैन का सूट पहन रखा है? तो दा फ्लैश का दूसरा टेलर हमारे सामने आ चुका है जिसे वाइनर ब्रोज ने दिखा है सिनेमा कॉन में जहां बहुत जादा नई चीजे नहीं रिवील हुई है सिर्फ हमें अलग परिस्पेक्टिव दिखा है पिछले टेलर के सीन्स का हाला कि कुछ शॉट्स नई थियोरी उसको सामने ला रहे हैं साथ ही साथ दा फ्लैश की स्क्रीनिंग भी हो गई सिनेमा कॉन में जिसके रियक्शन बहुत पॉजिटिव है तो आए उसी पॉजिटिविटी के साथ इस टेलर के बारे में डीटेले बात करते हैं तो दस्तों मैं हो मैं सिना और आज मैं ब्रेकडाउन करने जा रहा हूँ तो फ्लैश के दूसरे टेलर का तो दिल देला देने वाले और मल्टिवर्स हिला देने वाले स्पॉलर्स का ध्यान रखते हुए चले शिर करते हैं तो आप जानते हैं कि मैंने लिटरली आपको एक एक शॉट का डीटेल ब्रेकडाउन अपने पिछली वीडियो में दिया ही था पर अब वक्त है नए शॉट्स के बारे में बात करने का तो सबसे पहली चीज जो इस नए ट्रेलर में रिवील हुई वो है बात्मैन यानि ब्रूस वेन की फैमिली फोटो ये एवेंट अपने 1989 के बात्मैन की युनिवर्स में ही हो रहे है यहाँ कोई चेंज इस नहीं है स्टोरी में क्योंकि नए सिरफ ब्रूस के पेरेंट्स यहाँ वही है जो आप नोटिस कर सकते हैं 1989 की बात्मैन की ओरिजन स्टोरी में बलकि अगर आप बात्मैन का मिलियन डॉलर डिस्क सेटप देखो तो आप नोटिस करोगे कि यहाँ सिरफ मॉनिटर्स मॉडरनाईज हुए है जबकि उनकी अरेंजमेंट वैसी ही है जैसी 1989 की बात्मैन मुवी में थी हाला कि बेशक एडवांस टेक के साथ बैक प्लेन बेशक दस गुना जादा ओसम हो गया हो पर बात्मैन के सूट रखने का तरीका अभी भी 80s वाला ही है हाला कि जितना बूड़ा बैक्मैन यहां दिख रहा है उससे साब से कहना गलत नहीं होगा कि उसका एलफेड अब तक मर चुका है अब आते हैं यहां पीछे सुनाई देने वाले ओसम डायलोग पर जहां माइकल कीटन का बैक्मैन बैरी को बता रहा है कि कैसे उसके दर्द ने उसको वो बनाया जो वो आज है उसने अपना जीवन लगा दिया क्राइम से लडने में ऐसे जैसे यह सब करके उसके पेरेंट्स वापिस आ जाएंगे जबकि वही बैरी लिटरली यही कर रहा है अपने दोनों पेरेंट्स को वापिस लाना जहां बैरी की मा नौरा एलन मारी गई थी वही बैरी के पिता को उसी मडर के एलिगेशन के साथ जेल हुई और बैरी ने बिना अपने माता पिता के अपना बचपन देखा वही ऐसा ही कुछ हाल बैटमेन का भी था इसलिए शायद बैटमेन उसकी मदद कर रहा है सब कुछ ठीक करने में और कारा ने भी अपने प्लैनेट के लोगों को खोया है तो इस टीम का सेंस तो बन रहा है हाला कि फ्लैश ने चीज़े अपने लिए अच्छी बनाने के लिए सब कुछ बरबाद कर दिया है यही हम इस शॉट में देख सकते हैं स्पीड फोर्स को बेसिकली बैरी के पास स्पीड फोर्स पर टैप करने की पावर है जो कि उसको सूपर स्पीड देने के साथ साथ दूरेबिलिटी भी देती है यह स्फेर रिप्रेजेंटेशन है स्पीड फोर्स का जो कि बैरी को एर फ्रिक्शन से बचाता है और इसी की मदद से वो सूपर स्पीड में टाइम ट्रेवल भी कर पा रहा है अब आते हैं इस इंटरस्टिंग शॉट पर अब हमें पता है कि बैरी जब टाइम में पीछे जाएगा तो हमाँ सूपरमैन नहीं है जॉट के इन्वेजन को रोकने के लिए इसलिए इतनी तबाई हो रही है हाला कि ऐसा लग रहा है कि बैरी अलेडी इन्वेजन का भयानक रूप देख चुका है तो इस शॉट में हम बैरी को इस बच्चे के पीछे नोटिस कर सकते हैं जो कि केवलार और डग टेप के कॉम्बिनेशन में इस सूट के साथ यहां आया है मेट्रोपॉलिस को बचाने ओरिजिनल डी सी यू में यानि कि जब सूपरमैन जॉट से लड रहा था और बैक्मैन नीचे से सब देख रहा था तब फ्लैश भी मेट्रोपॉलिस में लोगों को बचा रहा था यानि कि अब हमें तीसरा परस्पेक्टिव दिखेगा जॉट के इन्वेजन का आई होप वो पिछली बार की ही तरह परफेक्टली टाइमड हो तो यहां समझ आ रहा है कि एक पैडल सेट किया जाएगा मूवी में हाला कि मैं इंट्रेस्टेड हूँ इस फैक्ट में कि क्या हमें यहां लुइस लेन फिर से दिखेगी अब आगे इस शॉट में यहां मार्था वेन इंस्टिट्यूट के बाहर हम फ्लैश को खड़ा देख सकते हैं वही अंदर दूसरा बैरी लोगों को बचा रहा है आगे कारा बैरी से पूछ रही है सूपर मैन के एस सिंबल का मतलब और बैरी क्या हम सब जानते हैं कि इसका मतलब है होप अब अगले शॉट में माइकल कीटन का बैटमेन बोल तो रहा है कि यू आना गेट नट्स लेट्स अब हिंदी टेलर में इसका कंटेक्स लग रहा है कि यहां बैटमेन जॉड की बात कर रहा है हाला कि असली पागलपन मुवी में है बैरी का सूपर स्पीड फिट से गेन करना और ये पागलपन बहुत खतरनाक है हमें पिछले टेलर में भी इसकी जलक मिली थी कि कैसे बैरी खुद पर लाइटनिंग गिरवा कर वापिस अपनी पावर्स हासिल करेगा और ये पागलपन का पाट नहीं है पागलपन ये है कि जब पहली बार पावर्स नहीं मिलेंगी तो दूसरी बार खुद पर बिजली गिरवाना असली पागलपन है अगले शॉट में हम देख सकते हैं एक जबरदस टीम अप जहां बैरी, कारा और दूसरा बैरी सूपर हेरो पोज में खड़े हैं अब हम सब शुरू से कह रहे थे कि दूसरे बैरी का कॉस्ट्यूम अजीव लग रहा है और ऐसा इसलिए क्योंकि उसने बैरी का कॉस्ट्यूम पैना है यह बैरी, बैरी, बैरी कारा को अजाद करवाएंगे हमें आगे यहीं का सीन दिख रहा है जहां बैरी को बचा रहा है और दूसरा बैरी कारा को उठा कर ला रहा है अब पिछले ट्रेलर में हमें बैरी यहां कॉस्ट्यूम में नहीं दिख रहा था हाला कि जब बैरी कारा को ढूंटता है तब वो कॉस्ट्यूम में था इन सब के उपर शायद बैरी के पास उसकी पावर्स यहां नहीं है क्योंकि उसके लिए फिर कारा को फ्री करवाना उतना मुश्किल नहीं होता और शायद कारा यहां बैरी को उसकी पावर्स दिलवाने के लिए एक और शौक दिलवाने जा रही है हम आगे बैनेफलेक के ब्रूस वेन को भी देख सकते हैं जबरदस डियालोग डिलिवर करते हुए कि इस कार्स वी हैव मेक उस हुवी आर वी अर नॉट मेंट तो गो बैक और फिक्स देम अब डीसी यू का ब्रूस जानता है कि कल बदलने से आज बहतर नहीं हो जाता प्लस हमारा experience ही हमें वो बनाता है जो आज हम हैं यह बहुत जबरदस लाइन है इसके अगले शॉट में हम देख सकते हैं बैन एफलेक के बैक्टमैन को फ्लाइंग फॉक्स से निकलते हुए पिछली बार हमने फ्लाइंग फॉक्स को देखा था जैक स्नाइडर की जसिज लीग में जहां यही एरक्राफ लीग को रशिया ले जाती है और वहां से लेकर आती है अब मुझे हैरानी हो रही है कि यहां में डी सी यू टाइम लाइन में ऐसा क्या हुआ जो बैटमैन को फ्लाइंग फॉक्स से आने की ज़रुत पड़ गई इसके बाद इस शॉट में हम देख सकते हैं बैरी को बिजली से बंदे हुए अभी तक जितने भी सीन हमने देखे बैरी के लाइटनिंग वाले उनमें हमें बैरी कहीं भी सूट में नहीं देखा हाला कि ऐसा लग रहा है कि बैरी दूसरे बैरी से इसी जगा बात कर रहा है तो यहां हो क्या रहा है, आगे हम देख सकते है Batman और उसकी टीम को Zor की आर्मी की बैंड बजाते हुए और Cara को Zor की बैंड बजाते हुए अब जहां ऐसा लग रहा है कि Batman, Flash और Supergirl Zord को रोक देंगे महीं कहीं न कहीं ऐसा भी लग रहा है कि ये लोग जीत नहीं पाएंगे क्योंकि हम जहां यहां Kara और Batman को हताश देख सकते हैं उपर से यहां Flash भी कह रहा है कि हम कुछ भी कर ले कोई से ठीक नहीं कर सकता जिस पर दूसरा Flash कह रहा है कि नहीं कोई नहीं मरेगा अब अगर आपने Man of Steel देखी है तो आपको ध्यान होगा कि जहां Superman Zord को रोकता है वहीं वो World Engine को भी तबाह करता है ताकि Earth का Atmosphere Convert ना हो पाए क्रिप्टोनियन Atmosphere में तो जहां हम यहां Barry और उसके साथियों को Zord और उसकी आर्मी को रोकते वे देख रहे हैं वहीं World Engine जो कि एक Metropolis में है और दूसरा Indian Ocean में उन्हें कौन तबाह करेगा जिसका मतलब Barry को टाइम में वापस जाकर अपनी गलती ठीक करनी पड़ेगी यानि उसे अपनी मा को मरने देना होगा जो कि अब उसके लिए पहले से ज़ादा traumatic और painful होगा आगे हम वापस मिलते हैं Namik से इसका नाम एक नहीं इसका नाम है Namik कोई lame जोग का award दो मुझे तो Namik से हम Man of Steel में भी मिल चुके हैं जो कि जैसे यहां Batman के aircraft पर उचला वैसे ही वो Man of Steel में जेट के ओपर कुदा था हाला कि वहाँ वो निकल गया हो पर यहां Batman से बचना मुश्किल है लाश शॉट में हम देख सकते हैं Barry और दूसरे Barry को Batman के backplane में जहां वो लोग जा रहे हैं The Flash को लेकर इन सब के ओपर CinemaCon के Premiere के response को देखकर ऐसा लग रहा है कि हमें एक बार फिल नोवे होम जैसी फील आने वाली है इस मूवी को देखकर पर अब देखना ये है कि Warner Bros क्या इसी लेवल का फन हमें नए DCU में दे पाएगा तो दोस्तों ये था टेलर ब्रेकडाउन Flash के दूसरे टेलर का ये आखरी टेलर ब्रेकडाउन है इस चैनल पर Flash मूवी से रिलेटेड कहीं नहीं जा रहा हम है ये मूवी अब आलमोस्ट एक महिना दूर है रिलीस से इसके रिव्यू, मूवी से जोड़ी छोड़ी छोड़ी डीटील से आपको जगा जगा दिखने शुरू हो जाएंगी पर यही ब्यूटी है इस स्टोरी की जहां सब को पता है कि ये स्टोरी Flashpoint के बारे में है पर तब भी हम फैन्स एक्साइटेड है इस मूवी को हॉल में देखने के लिए पर फिर बेर उसको इसको इटल मिस हो गई हो या को इसको इनए फैक्ट एस वीडियो से रिलिटेड तो प्लीज दाने कमें पर ज़रूर बताएं या हमारे सोचल मेडिया हैनल पर हमारे साथ शेयर करें हम हर जगा है तो दोस्तों अगर आप DC के बार में लिटरली सब कुछ जानना चाहते हैं तो मैं आपको हमारे Injustice Gods Among Us Comic Series रेकमेंड करूँगा साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंदा है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और इसे कई सारे सूपर केंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक यू गाइज दिजामन सिर्ना और यू आल सूपर सूपर पीस